नमस्कार, हम बताने जा रहे हैं धनु यानी Sagittarius राशि का अगस्त महीने का भविष्यफल। आपका जो पहला पक्ष है इस महीने का, वो थोड़ा सा संघर्षशील रहेगा। उसका कारण यह है, हालांकि बृहस्पति बहुत अच्छा है, आपकी राशि में है, शनि भी अच्छा है, द्वितीय भाव में है, लेकिन मंगल की स्थिति चतुर्थ भाव में बहुत अच्छी नहीं है और ऐसी ही कुछ स्थिति सूर्य के साथ है। सूर्य भी आपकी राशि से अष्टम भाव में है, जो बहुत अच्छा नहीं है। तो प्रथम पक्ष की हम बात कर रहे हैं, इसमें काम तो आएंगे, अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, मौके आएंगे, लेकिन किसमें हाथ डालना है, किसमें हाथ नहीं डालना है, यह विवेक का मामला है, यह सावधानी का मामला है, यह बहुत समझने की बात है, क्योंकि इस दौरान कुछ ऐसे ऑफर्स आ सकते हैं जो इल्यूजनरी हों, भ्रम पैदा करते हों, दिखे तो बहुत अच्छे, लेकिन जब हम उनमें एंटर करें तो हम कहीं ना कहीं ट्रैप हो जाएं। ध्यान रखिएगा। लेकिन जैसे ही आप सेकंड पक्ष में या सेकंड फोर्टनाइट में एंटर करते हैं, वहाँ पर मंगल अच्छा हो चुका होगा, मंगल पंचम हो जाएगा और आपका जो सूर्य है वो नवम हो जाएगा। बाकी ग्रह बहुत अच्छे हैं ही। उसके बाद कुछ आपकी बुद्धि में, विवेक में, कोई इंटेलिजेंस में ऐसी कोई बात आएगी कि हमको कुछ ऐसा करना चाहिए, कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ होंगे आपके पास, कुछ ऐसे नए आइडियाज़ होंगे, नायाब सृजन वाले। तो उन आइडियाज़ को जब आप व्यवहार में लाएंगे तो उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। भाग्य आपका आपको सहयोग प्रदान करना प्रारंभ कर देगा। अगर आप अपने प्रोजेक्ट के लिए या किसी कार्य के लिए विदेश से लाभ लेना चाह रहे हैं, सहयोग लेना चाह रहे हैं, तो उस तरह की स्थितियां भी आपके लिए निर्मित होंगी। तो कुल मिला के दूसरा पक्ष जो है बहुत ही अच्छा रहेगा। कोई नया लव अफेयर शुरू हो सकता है और अगर ऐसा होगा तो ये फिर आगे चलकर मैरिज में कन्वर्ट हो जाएगा। अगर आप शादी के इच्छुक हैं, उसके लिए आप ढूंढ रहे हैं फ्यूचर पार्टनर, तो उसके मिलने की पूरी पूरी संभावना है। यात्रा का योग बन रहा है, आप देख लीजिएगा। सुरक्षित हो तो जाना, वरना ध्यान रखना।
एस्ट्रोलॉजी की सटीक जानकारी के लिए विश्वविख्यात एस्ट्रोलॉजर Ajai Bhambi के YouTube चैनल ABC चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। लेटेस्ट अपडेट के लिए बेल के बटन पर जरूर क्लिक करें।